हेलो एवरीवन, मैं हूं MSK और आप सबका स्वागत है MINECRAFT में। और इस वीडियो में हम एक नई सीरीज चालू करने वाले हैं अपने चैनल पे, जो कि है how to use redstone in Minecraft. और इस सीरीज का ये पार्ट वन है जो कि है Comparator के बारे में। अब Comparator क्या है? ये Comparator एक redstone कंपोनेंट है जिसको हम यूज करके redstone सर्किट्स बना सकते हैं। और Comparator इसके लिए मैंने चुना है क्योंकि Comparator एक ऐसा redstone कंपोनेंट है जो कि सबसे ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है। इसके लिए मैंने इसके ऊपर एक डिटेल एक्सप्लेनेशन बनाया है इस वीडियो में। सो, पहले बात करते हैं about the design of the comparator. तो Comparator में अगर आप देखोगे तो Comparator थोड़ा बहुत रिपीटर की तरह ही दिखता है, बट ये रिपीटर नहीं है। इसमें आपको ऑब्वियसली थ्री लाइट्स दिखती है, रिपीटर में दो ही लाइट्स थी, इसमें तीन लाइट्स है, जो कि है यहाँ पीछे की तरफ दो लाइट्स है और एक लाइट जो है वो आगे की तरफ है। अगर आप Comparator को राइट क्लिक करोगे तो Comparator सेकेंडरी मोड में चले जाएगा, जो कि है सब्ट्रैक्ट मोड। अगर Comparator की लाइट ऑफ है तो वो बेसिक मोड में काम कर रहा है। थोड़ी और डिटेल्स में, Comparator एक ऐसा ब्लॉक है या फिर ऐसा redstone कंपोनेंट है जो कि पीछे की तरफ जितना स्ट्रेंथ का सिग्नल आ रहा है उतना ही स्ट्रेंथ का सिग्नल वो आगे की तरफ भेजेगा। इसका मतलब समझो redstone की स्ट्रेंथ अगर Comparator में 15 की जा रही है तो आउटपुट भी 15 का ही आएगा। और एक चीज जो redstone comparator कर सकता है वो है सामने वाले ब्लॉक यानी आउटपुट ब्लॉक को पावर देना या फिर स्ट्रॉन्ग पावर देना। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो बीच में एक ब्लॉक है redstone comparator के, फिर भी वो ब्लॉक को पावर दे रहा है और स्ट्रॉन्ग पावर दे रहा है। उसके बाद Comparator में दो इनपुट्स है। फर्स्ट है प्राइमरी इनपुट जो कि उसके पीछे की तरफ है और दो सेकेंडरी इनपुट्स है। अब दोनों में से कोई एक सेकेंडरी इनपुट आप यूज कर सकते हो, दोनों यूज की जा सकती है, बट इससे Comparator थोड़ा बहुत और कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। और एक ही आउटपुट है वो है सामने की तरफ। Comparator और एक चीज करता है वो है स्ट्रॉन्ग पावर और वीक पावर भी ले सकता है। जैसे कि मैंने यहाँ पर दिखाया कि Comparator जो है वो स्ट्रॉन्ग पावर ले रहा है फ्रॉम द लेवर। यहाँ पर जो है Comparator वीक पावर ले रहा है फ्रॉम द redstone डस्ट। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो आप redstone डस्ट है, बट यहाँ पर redstone डस्ट पावर नहीं है क्योंकि ये वीक पावर है, और बट यहाँ पर Comparator चालू है, इसका मतलब redstone डस्ट पावर पहुंचा रही है। तो ये एक बहुत ही अच्छी बात। अब ये हो गया थोड़ा बहुत बेसिक अबाउट द Comparator की Comparator कैसे वर्क करता है, Comparator में कहाँ कहाँ से इनपुट्स दे सकते हो और कहाँ से आउटपुट आप ले सकते हो फ्रॉम द Comparator. अब बात करते हैं सबसे बड़ी चीज की जो है Comparator कोई भी इन्वेंट्री वाले ब्लॉक्स को, यानी जिस भी ब्लॉक में इन्वेंट्री रहेगी, जैसे प्लेयर के अंदर इन्वेंट्री रहती है वैसे ही इन्वेंट्री रहेगी उन ब्लॉक्स में जितने भी आइटम्स रखे हुए उन्हें रीड कर सकता है। जैसे मैंने यहाँ पर स्टोन रख दिया फोर और फाइव स्टैक्स, तो जैसे कि देख सकते हो Comparator चालू हो गया और उसने आउटपुट दे दी है। तो ये है Comparator का और एक फायदा क्या है कि Comparator ब्लॉक्स के थ्रू से रीड कर सकता है। तो यहाँ पर जो है वो चेस्ट के बीच में एक सॉलिड ब्लॉक है, तो भी जो Comparator है वो चेस्ट को रीड करेगा और उससे आउटपुट देगा। अगर आपको देखना है कि कौन से ब्लॉक्स कंपैटिबल है विद द Comparator, नॉर्मली सभी ब्लॉक्स है, बट अगर आपको कंपैटिबल ब्लॉक्स देखने जिन जिनमें इन्वेंट्री है तो आप विकीपीडिया पेज खोल के देख सकते हो, जिसमें आपको पता भी चल जाएगा कि आपको कितने ब्लॉक्स में कितने आइटम्स रहने चाहिए, तब Comparator कितना आउटपुट देगा, जो कि बहुत ही बड़ा वीडियो बन जाएगा अगर मैंने सभी ब्लॉक्स को ये किया तो कंपेयर करने लग गया। उसके बाद Redstone Comparator थोड़ी बहुत डिटेल में जाते हैं, बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, और मैं आपको बताऊंगा कि इसका जो सब्ट्रैक्ट मोड भी कैसे वर्क करता है। बट फर्स्ट स्टार्ट करते हैं जो कि है बेसिक मोड पे। अब Comparator बेसिक मोड में है क्योंकि इसकी जो लाइट है वो ऑफ है। अब मैंने Redstone Comparator के पीछे पावर दी हुई है। अब ये पावर है थर्टीन ब्लॉक्स की, जैसे फिफ्टीन यहाँ पर शुरू होता है, थर्टीन, ट्वेल्व, ओके ट्वेल्व ब्लॉक की पावर इसमें जा रही है Comparator में, और आउटपुट भी ट्वेल्व का ही आ रहा है। अब हम यहाँ पर समझो लेवर फ्लिक करते हैं, ये वाला लेवर फ्लिक करते हैं ये वाला, तो Comparator की आउटपुट ऑफ हो जाता है। अब मैं बताता हूँ ऐसा क्यों होता है। Comparator क्या कर रहा है बेसिक मोड में कि इन दोनों की पावर जो है वो चेक कर रहा है। समझो अब यहाँ की पावर कम है और यहाँ की पावर ज़्यादा है। अब यहाँ पर इस लेवर के बीच में एक, दो और तीन, तीन ब्लॉक्स का डिफरेंस है, तीन Redstone ब्लॉक्स का डिफ-, मतलब Redstone का डिफरेंस है। यहाँ पर सिर्फ दो ही ब्लॉक्स का डिफरेंस है, यानी ये पावर जो है वो ज़्यादा है इस पावर के हिसाब से, यानी साइड की पावर ज़्यादा है पीछे की पावर के हिसाब से। इसका मतलब Comparator बेसिक मोड में बंद हो जाएगा। अगर वहीं पर अगर Comparator की आउटपुट जो है वो सेम है तो Comparator बंद नहीं होगा बेसिक मोड में। अगर Comparator की साइड आउटपुट ज़्यादा है पीछे की आउटपुट से तो भी Comparator बंद नहीं होगा। Comparator बेसिक मोड में तभी ही बंद होगा जब पीछे वाली आउटपुट कम है बाजू वाली आउटपुट से। अब ये हो गया about the basic mode of the comparator. अब इसके बाद हम जाएंगे सब्ट्रैक्ट मोड में। बट अगर आपको ये बेसिक मोड समझ में नहीं आया फिर भी जो भी मैंने बताया, नॉर्मली ये वाला जो पार्ट है वो आपको वापस से देखना पड़ेगा, पूरा वीडियो आपको देखने की ज़रूरत नहीं क्योंकि ये थोड़ी बहुत कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें हैं, बट फिर भी आपको समझ में आ ही जाएगा एक दो बार देखने से। बात करते हैं subtract mode of the comparator. तो जैसे ही हम इस Comparator को टैप करते हैं टैप करते हैं और ये लाइट जैसी ही चालू हो जाती है, इसका मतलब Comparator अब सब्ट्रैक्ट मोड। अब ये है साइड input और ये है बैक input. अब सब्ट्रैक्ट मोड में Comparator क्या करता है, साइड input से बैक input को माइनस करता है, यानी सेकेंडरी input से प्राइमरी input माइनस की जाती है और फिर आउटपुट दिया जाता है। लेट्स सी अगर मेरे को है, let's go one two three four five six, let's start with six. Six blocks की पावर जा रही है। अब मैं समझो सिक्स में से थ्री माइनस कर देता हूँ तो कितना बच, थ्री बचेगा। One three, three redstone lamp चालू है जैसा कि आप देख सकते हैं। अगर मैं इसमें से फोर माइनस करूँ तो आउटपुट टू आएगा। अगर मैं फोर नहीं माइनस करूँ, अगर मैं माइनस करूँ वन सिर्फ, तो मेरे पास आउटपुट जो है वो फाइव आएगी। तो इस तरह से जो है वो Comparator वर्क करता है। Comparator जो है वो साइड input को यानी सेकेंडरी input को प्राइमरी input या फिर बैक input से माइनस करता है और वैसे ही जो है वो आउटपुट देता है सब्ट्रैक्ट मोड में। अब आप बोलोगे कि अगर साइड वाली input ज़्यादा हुई, जैसे कि मैं यहाँ पर ले रहा हूँ, यहाँ पर मैं ले रहा हूँ वन टू थ्री, यहाँ पर मैं ले रहा हूँ फोर और यहाँ पर भी मैं वन टू थ्री फोर ले रहा हूँ, तो आउटपुट ज़ीरो आता है। अगर मैं थ्री लेता हूँ तो आउटपुट वन आता है। बट अगर मैं इसमें फाइव लेता हूँ तो ऑब्वियसली नेगेटिव में हम नहीं जा सकते क्योंकि वो चीज़ पॉसिबल नहीं है, तो इसके लिए आउटपुट फिर भी ज़ीरो रहता है। क्योंकि अगर मैंने ऐसा किया होता तो, तो अगर मैं ऐसी चीज़ कैलकुलेटर पे माइनस करूँ, जैसे कि फोर माइनस फाइव, तो आंसर नेगेटिव वन आएगा। बट क्योंकि ये एक गेम है तो इसमें वो फंक्शन ऑब्वियसली अवेलेबल नहीं है, तो नेगेटिव वन में हम काउंट नहीं कर सकते। जो भी आउटपुट आएगा वो सिर्फ पॉजिटिव में आएगा। अगर मेरे, अगर मैं अभी फोर माइनस टू करता हूँ तो यहाँ पर टू आउटपुट आएगा। तो इसी तरह से जो है Comparator सब्ट्रैक्ट मोड यूज़ करता है इन MINECRAFT. तो ये हो गई first technique about subtract mode. अब यहाँ पर जो है वो सेकंड टेक्निक है, या फिर आप इसे बोल सकते हो द ओरिजिनल टेक्निक जो सभी लोग यूज़ करते हैं, और ये थोड़ी बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है। जो फर्स्ट टेक्निक बताई वो सबसे ईजी है, बट ये थोड़ी बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है। अब सेकंड टेक्निक में क्या होता है, जो है नंबर्स है ना उल्टे हो जाते हैं। इसका मतलब जो पहले हम जो है साइड input से पीछे वाली input माइनस करते थे, अब ये भी उल्टा हो गया, पीछे से हमें साइड में माइनस करना है। तो पीछे से हम साइड में माइनस करेंगे, पीछे का नंबर लेके साइड के नंबर से माइनस करेंगे।
और नॉर्मली Redstone जो है वो 15 मैक्सिमम रहता है और उसके बाद जो है वो घटते जाता है, वही हमें करना है। तो जो फर्स्ट टेक्निक में हम कर रहे थे वो नंबर बढ़ा रहे थे, 1 2 3 4 ऐसे गिन रहे थे। अब हमें जो है 15 से जो है वो नंबर कम करते जाने, 15 14 13 ऐसे करना है। तो अब मैंने यहाँ पर 1 2 3 4, अब मैं फोर्थ ब्लॉक पे आ गया हूँ, मैंने यहाँ पर चालू किया। अब ये फोर्थ ब्लॉक नहीं है, ये है 15 14 13 12। तो 12 की पावर जो है वो Comparator में जा रही है, बट हम इसे नहीं गिनेंगे, हम पहले यहाँ पर गिनेंगे। ओके, तो इसे बंद कर देते हैं और पहले पीछे वाली input लेते हैं, क्योंकि पहले हम पीछे लेंगे और पीछे से हम साइड में माइनस करने वाले हैं इस बार। अब ये उल्टा हो चुका है जैसा कि मैंने आपको बताया। तो हम यहाँ पे वहाँ पर 4 की input ले लेते हैं, 1 2 3 4। बट एज ऑलवेज ये सेकंड ये है, इसका मतलब ये 4 नहीं है, ये है 15 14 13 12। तो 12 यहाँ पर जा रही है। अगर मैंने 12 माइनस थ्री किया तो ऑब्वियसली आउटपुट 0 आता है, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा है और नेगेटिव में आंसर आ रहा है इसके लिए, क्योंकि जो है आउटपुट है वो ज़्यादा है। तो अगर मैंने 12 माइनस थ्री किया तो यहाँ पर जो आउटपुट है वो है 15 14 13। अब 13 में से जो है 12 में से हम 13 माइनस नहीं कर सकते, ये पॉसिबल नहीं है, माइनस वन आंसर आएगा, तो ये पॉसिबल नहीं है। अगर मैंने 12 में से 12 माइनस किया तो आउटपुट आता है 0। अगर मैंने 12 में से 11 माइनस किए तो आंसर आता है 1। 12 में से अगर मैंने माइनस किया 10 तो आंसर आता है 2, और मैंने अगर 9 माइनस किया तो आंसर आता है 3। अब ये मैं कैसे बोल रहा हूँ कि 9 माइनस किया या फिर 10 माइनस किया, ये इसके लिए क्योंकि जो Comparator में input जा रहा है वो कम है। तो जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर जो input है वो 15 है, यानी यहाँ ज़्यादा है। बट जैसे ही हम एंड आ जाते हैं Comparator में, जहाँ पर Comparator में input हो रहा है वहाँ पर ये जो redstone डस्ट है वो 9 पे है, तो Comparator ये जो है input 9 में लेगा। और यहाँ पर जो input है वो 12 है, तो 12 minus nine is equals to three. तो सेकेंड जो है टेक्निक ऐसे वर्क करती है और ये ओरिजिनल टेक्निक है जो सब लोग यूज करते हैं। जो फर्स्ट टेक्निक थी वो थोड़ी बहुत इजी थी, जो जिनको पता नहीं अबाउट redstone comparator उनके लिए ये सेकंड फर्स्ट टेक्निक जो है वो सबसे ज़्यादा इजी है। बट सेकंड टेक्निक जो है वो ओजी है, जो सब लोग Comparator जो भी प्रोफेशनल लोग हैं वो इस सेकंड टेक्निक को यूज़ करते हैं। तो ये था एक्सप्लेनेशन अबाउट Comparator को कैसे यूज़ करें। अब मैं आपको बताऊंगा थोड़े बहुत बेसिक सर्किट जिनमें आप Comparator को यूज़ कर सकते हो। फर्स्ट ऑफ ऑल ये है एक Comparator क्लॉक।
अब जो Comparator है, अगर मैं इसमें आउटपुट दूं या फिर input दूंगा तो आपको जो है वो इस तरह से क्लॉक मिलेगी। अब जो Comparator है, अगर आपको ये सब्ट्रैक्ट फॉर्मूला समझ में आया होगा तो आपको ये क्लॉक भी समझ में आएगी। अब मैं इसे जो है वो सेकंड टेक्निक से एक्सप्लेन करूंगा, क्योंकि वही जो है टेक्निक है वो ओरिजिनल है इसके लिए। तो अब मैंने जो है पीछे की तरफ से जो input दिया है वो 15 का है, क्योंकि लेवर या फिर कोई भी जो पावर ब्लॉक है, redstone टॉर्च या फिर redstone ब्लॉक, वो 15 का जो है वो input जो आउटपुट है वो देते हैं। अब मैंने 15 का input जो है वो Comparator के अंदर दिया है, 15 का input वही जो है वो बाहर आ रहा है, फिर वो 14 में कन्वर्ट हो रहा है, फिर 13 में कन्वर्ट हो रहा है, फिर 13 माइनस अगर आप 15 करते हो तो I guess दो बचते हैं, तो वहां पर वापस पावर आउटपुट आ रहा है 1 और 2, फिर यहाँ पर 0 आ रहा है, फिर Comparator बंद हो रहा है और वापस चालू हो रहा है। तो ये जो Comparator का है वो लूप है, साइकिल है, वो होती जा रही है और इससे हमें जो है वो एक क्लॉक मिल जाती है। अब ये हो गया redstone जो है Comparator क्लॉक। अब आ जाते हैं pulse एक्सटेंडर पे। अब pulse एक्सटेंडर क्या है? pulse एक्सटेंडर जो है नॉर्मल जो redstone pulse है उसे एक्सटेंड करता है। जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर बटन, यहाँ पर बटन चालू हो गया, ऑफ भी हो गया, बट यहाँ पर जो आउटपुट है वो अभी भी आ रहा है, या फिर यहाँ पर जो है वो आउटपुट अभी भी आ रहा है, क्योंकि जो Comparator है वो pulse जो है या फिर redstone जो है वो पावर को है एक्सटेंड कर रहे हैं, जिससे कि आपको बहुत ज़्यादा डिले मिल जाता है। जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर ऑफ हो गया, बट यहाँ पर कांस्टेंट अभी भी ऑन है, तो ये डिले की तरह आप बोल सकते हो ये वर्क करता है। तो अब मैं इसे भी एक्सप्लेन कर देता हूँ। बटन से भी जो है input जो है वो 15 का जा रहा है, यहाँ पर 15 का ये Comparator नोट ले रहा है, फिर 15 का आउटपुट दे रहा है, फिर Comparator जो यहाँ पर है दूसरा Comparator वो भी 15 का आउटपुट दे रहा है, बट यहाँ पर जो आउटपुट है वो 14 का हो जा रहा है। तो वापस से यहाँ पर जो है वो 14 का अंदर जा रहा है, आउटपुट भी 14 है, 14 है, वापस 14 अंदर जा रहा है, फिर 13। तो ये ऐसे कर करके जो है वो पावर जो है वो कम होती जा रही है और यहाँ पर भी जो है वो एक साइकिल बन चुकी है, but instead of a clock ये एक pulse में है, यानी कि ये कांस्टेंट पावर जो है वो आपको प्रोवाइड कर रही है। अब एट लास्ट ये चीज़ पे आ जाते हैं, ये सबसे सिंपल चीज़ है वो है ऑटोमेटिक ड्रॉपर। तो जैसा कि आप इसमें आइटम्स डालते हो ये ऑटोमेटिकली शुरू हो जाता है।
Because of how the comparator जो है, मैंने बताया कि जो जितने भी आइट ये है ब्लॉक्स है जिसके अंदर इन्वेंट्री होती है, यानी जिस स्लॉट्स में आप और भी ब्लॉक्स रख सकते हो, उनसे जो है input सॉरी input नहीं आउटपुट ले सकता है। अब ये जो Comparator है वो इस चीज़ को पावर कर रहा है, वो ये जो ब्लॉक है वो इस चीज़, ये redstone डस्ट को पावर दे रही है, ये redstone डस्ट इस ब्लॉक को पावर दे रही है, ये ब्लॉक इस रिपीटर को पावर दे रहा है और ये जो input जा रही है वो कम है। अब जैसे ही कम input अंदर जाएगी वैसे ही Comparator बंद हो जाएगा और जैसे ही Comparator बंद हो जाता है ये पूरा सर्किट बंद होता है, बट वापस से इसके अंदर आइटम्स है तो Comparator वापस से शुरू हो जाता है। और ये जो है एक लूप बोल सकते हो आप, या फिर साइकिल वापस से शुरू हो जाती है। आप वो भी साइकिल यूज़ कर सकते हो, बट ये जो साइकिल है वो साइकिल ऑटोमेटिकली वर्क करती है, यानी कि अब ये जो है वो साइकिल बंद हो चुकी है, यानी कि इसकी वजह से आपको जो ड्रॉपर का वो टक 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 वाला आवाज़ सुनाई नहीं देगा। आप जैसे ही इसमें आइटम्स डालोगे वैसे ही ड्रॉपर शुरू होगा, नहीं तो जो ड्रॉपर है वो ऑफ हो जाएगा। और एट लास्ट ये जो redstone है वो इस ब्लॉक को पावर दे रहा है और ये जो ब्लॉक है वो डायगोनल पावर दे रहा है इस ड्रॉपर को। अब ये जो डायगोनल चीज़ है ये सिर्फ और सिर्फ वर्क करती है इन जावा एडिशन, ये बेडरॉक एडिशन में अनफॉर्चुनेटली वर्क नहीं करता। तो ये जो redstone है ये सिर्फ, ये जो फीचर है डायगोनल पावर यानी कि क्रॉस पावर का, ये सिर्फ जावा एडिशन में वर्क करता है। और अगर आपको ये जो चीज़ है ये बेडरॉक के लिए भी कंपेटेबल है जो मैंने अभी बताया, अगर आप इसको बेडरॉक में यूज़ करना चाहते हो जो भी ये चीज़ें मैंने बताई, तो आपको ये यहाँ से हटा के यहाँ पर जो है वो redstone डस्ट लेके यहाँ पर रख देनी है और ये वापस से वर्क करेगा in Bedrock edition as well. But अगर आप जावा पे हो तो आपको ये दो ब्लॉक्स लगाने की कोई भी ज़रूरत नहीं। तो या ये जितना भी redstone है वो ऑब्वियसली जावा एडिशन के लिए भी कंपैटिबल है as well as Bedrock edition जो आप मोबाइल पे खेलते हो, ये मेरे को बताना था। और एट लास्ट ये थे और तीन कंट्रैप्शंस जो कि आप यूज़ कर सकते हो विद द Comparator, और ये सबसे ज़्यादा इजी और बेसिक चीज़ है जो आप यूज़ कर सकते हो Comparator के साथ। तो ये था video explanation as well as थोड़े बहुत circuits, basic circuits about the comparator.
अगर आपने वीडियो इतना देखा तो आपको वीडियो जरूर पसंद आया होगा, तो give this video a like, subscribe कीजिए इस चैनल को और मोर redstone रिलेटेड चीजों के लिए।
आज के लिए बस इतना ही, आपसे मिलता है और एक नए एक्सप्लेनेशन वीडियो में about more redstone stuff in the future. Bye bye.